chattisgarh में दो चरणों में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव की मतगणना रविवार को सभी जिला मुख्यालयों में निर्धारित मतगणना स्थल पर की गई। durg जिले की मतगणना श्री शंकराचार्य इंजीनियरिंग कॉलेज जुनवानी में भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच संपन्न हुई। durg जिले के छह विधानसभा की मतगणना में भाजपा ने जहां चार विधानसभाओं को अपने पक्ष में करने में सफलता पाई तो वहीं कांग्रेस ने पाटन व bhilai नगर विधानसभा में अपनी बढ़त बनाकर इज्जत को बचाने में कामयाब रही।
durg जिले के पाटन विधानसभा सीट में सीएम भूपेश बघेल और विजय बघेल के बीच दिलचस्प मुकाबला देखने को मिला। इस सीट से पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे और जोगी कांग्रेस के अध्यक्ष अमित जोगी भी पाटन से ही चुनावी मैदान में डटे रहे थे। जहां चाचा भतीजे के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल रही थी, तो वहीं उतार चढ़ाव के बीच मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भारी मतों से बढ़त बनाते हुए जीत की ओर अग्रसर होते दिखाई दिए। तो ग्रामीण से कांग्रेस प्रत्याशी व मंत्री ताम्रध्वज साहू और भाजपा प्रत्याशी ललित चंद्राकर के बीच शुरुआती दौर में कांटे की टक्कर देखने को मिली, लेकिन उसके बाद हुई मतों की गणना में भाजपा प्रत्याशी ललित चंद्राकर ने जो बढ़त बनाना शुरू किया तो आखिरी राउंड तक जारी रहा। वहीं अगर bhilai नगर विधानसभा की हम बात करें तो bhilai नगर विधानसभा में कांग्रेस प्रत्याशी देवेंद्र यादव और भाजपा प्रत्याशी प्रेम प्रकाश पांडे के बीच जोरदार मुकाबला देखने को मिला। चौथे राउंड की गिनती के बाद कांग्रेस प्रत्याशी देवेंद्र यादव ने जो बढ़त बनाना शुरू किया तो वो आखिरी राउंड तक गणना तक बरकरार रहा और आखिरी राउंड की गिनती के दौरान कांग्रेस प्रत्याशी ने मामूली मतों से बढ़त बनाकर जीत की राह आसान कर ली। वहीं वैशाली नगर की बात अगर करें तो वैशाली नगर में कांग्रेस के मुकेश चंद्राकर और रिकेश सेन के बीच हुए मुकाबले में भाजपा प्रत्याशी ने durg जिले में सबसे ज्यादा वोटों से बढ़त बनाकर भाजपा की जीत की राह को आसान कर दिया। और अगर durg शहर की बात करें तो durg शहर में कांग्रेस के अरुण वोरा और बीजेपी के गजेंद्र यादव के बीच शुरुआती दौर में कड़ी टक्कर देखने को मिल रही थी, लेकिन पांचवें राउंड के बाद भाजपा प्रत्याशी ने जो बढ़त बनाई वो आखिरी राउंड तक बढ़ती चली गई और इस प्रकार भाजपा प्रत्याशी गजेंद्र यादव ने durg शहर की सीट को भाजपा के खाते में डालने की कोशिश की और सफल भी रहे। वहीं अहिवारा विधानसभा की बात करें तो अहिवारा विधानसभा में भाजपा के प्रत्याशी डोमन लाल कोरसेवाड़ा और कांग्रेस के प्रत्याशी और bhilai चरोदा निगम के महापौर निर्मल कोसरे के बीच शुरुआती दौर में मामूली वोटों का अंतर देखने को मिल रहा था। आखिरी राउंड की गिनती के साथ भाजपा प्रत्याशी डोमन लाल कोरसेवाड़ा ने भारी मतों से अहिवारा विधानसभा की सीट भाजपा के खाते में डालने का प्रयास किया और कामयाब भी हुए। ग्रैंड ACN news के लिए शाहीन खान की report.